हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे RRB ALP और टेक्नीशियन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि फिटर, टर्नर, वेल्डर, मशीनिस्ट के रहने वाले हैं। और ये जितने भी सारे क्वेश्चंस रहने वाले हैं सभी sk_jha sir हैं, इन्हीं के बुक से लिया गया है। और ये सेट 67 रहने वाला है। इसके पहले मैंने 66 सेट दे रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में इसका वीडियो आपको मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी तैयारी पक्की होगी तो आपकी सिलेक्शन भी पक्की होगी। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, निम्न में से फिलेटेड शोल्डर का उद्देश्य होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि शोल्डर की सामर्थ्य बढ़ाना, यही इसका उद्देश्य होता है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो फिलेट शोल्डर का उद्देश्य है शोल्डर की सामर्थ्य बढ़ाना। अगला है स्क्वायर शोल्डर में समकोण का निर्माण होता है। अगला है जबकि फिलेट, जबकि फिलेट शोल्डर में समकोण का निर्माण नहीं होता है। अगला है फिलेटेड शोल्डर का सामर्थ्य स्क्वायर शोल्डर की तुलना में अधिक होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, लेथ में कार्यखंड है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि घूमता है, यानी कि लेथ, लेथ में कार्यखंड जो है वो घूमता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2018 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो लेथ में कार्यखंड घूमता है। अगला है लेथ का दूसरा नाम खराद भी है, यानी कि लेथ को खराद के नाम से भी जानते हैं। अगला है लेथ मशीन के द्वारा बेलनाकार, शंक्वाकार तथा समतल सतहों का निर्माण किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, ग्रूव बनाने का उद्देश्य निम्न में से नहीं है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि मापन के लिए रेफरेंस प्लेन बनाना, ये उसका उद्देश्य नहीं है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2018 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो ग्रुप बनाने का उद्देश्य निम्न है। अब देख लेते हैं कौन कौन से इसका उद्देश्य है। तो पहला है कटिंग टूल को क्लियरेंस प्रदान करना है। अगला है नट को शोल्डर तक पहुंचाने में सहायता प्रदान करना, ये भी है। अगला है मिलने वाले पार्ट्स को शोल्डर पर ठीक से मिलने देना, यानी कि ये भी है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, निम्न में से किस गति पर पार्टिंग ऑफ ऑपरेशन करना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि कम स्पिंडल फीड पर। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो कम स्पीड पर पार्टिंग ऑफ ऑपरेशन होता है। अगला है जॉब के लेथ मशीन पर बन जाने बन जाने के बाद उसे दो भागों में अलग कर देना पार्टिंग ऑफ कहलाता है। अगला है पार्टिंग ऑफ के लिए जिस टूल का प्रयोग किया जाता है उसे पार्टिंग ऑफ टूल कहते हैं। अगला है पार्टिंग ऑफ में क्रॉस फीड हाथ द्वारा भी दिया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से किस जगह पर असमान आकार के कार्यखंड को फेस करने के लिए बांधा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि फेस प्लेट पर फ्लेम करके। और ये जो प्रश्न जो है वो 2014 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो फेस प्लेट फेस प्लेट के फेस पर जॉब को पकड़ने के लिए आयताकार तथा टी आकार के खांचे होते हैं। अगला है इसमें जॉब को बोल्ट्स की सहायता से क्लैंप किया जाता है। अगला है इसमें जबड़े की व्यवस्था नहीं होती है। अगला है असमान आकार के वर्क प्लेस को फेस करने के लिए फेस प्लेट पर क्लैंप करके बांधा जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से किस केंद्रक का प्रयोग करके पाइप नुमा खोखले जॉब को सपोर्ट दिया जाता है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि रिवॉल्विंग सेंटर का प्रयोग करके। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। और ये जो प्रश्न है 2002 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो रिवॉल्विंग सेंटर का प्रयोग करके पाइप नुमा खोखले चॉप को सपोर्ट दिया जाता है। अगला है सेंटर की लाइफ बढ़ाने के लिए इसके पॉइंट को हाई स्पीड स्टील का बनाया जाता है। अगला है तथा टिप पर टंगस्टन कार्बाइड चढ़ाया जाता है। अगला है लाइव सेंटर की तुलना में डेड सेंटर अधिक घिसता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, स्ट्रेट रीमर की फीड मशीन रीमर के दौरान कितनी रखी जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि ड्रिलिंग की फीड से दोगुनी रखी जाती है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2001 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो स्ट्रेट रीमर की फीड मशीन रीमिंग के दौरान ड्रिलिंग के फीड से दोगुनी रखी जाती है। अगला है रीमिंग करने के लिए रीमर का प्रयोग किया जाता है। अगला है इस प्रक्रिया में कूलेंट की आवश्यकता अधिक होता है। अगला है रीमिंग में स्ट्रेट रीमर की फीड की ड्रिलिंग फीड से अधिक रखी जाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, बोर किए गए होल को प्लग गैस द्वारा चेक करते समय क्या करना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि बोरिंग टूल को सटा देते हैं। और ये जो प्रश्न जो है वो 2014 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो बोर किए गए होल को प्लग प्लग गेज के द्वारा चेक करते समय बोरिंग टूल को सटा देते हैं। अगला है बोरिंग करने के लिए बोरिंग टूल की आवश्यकता होती है। अगला है बोरिंग टूल तथा होल का सेंटर एक होता है, अर्थात संकेंद्रीय होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, कटिंग स्पीड होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि कार्यखंड की परिधि पर स्थित किसी बिंदु द्वारा एक मिनट में चली गई दूरी कटिंग स्पीड होता है।
और ये जो प्रश्न जो है वो 2018 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो कटिंग स्पीड बराबर क्या होता है, यानी कटिंग स्पीड के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो कार्यखंड की परिधि पर स्थित किसी बिंदु पर एक मिनट में चली गई दूरी को कटिंग स्पीड कहते हैं। अगला है v बराबर पाई डी एन बटे एक हज़ार मीटर पर मिनट। अब देख लेते हैं तो जो v है वो किस चीज़ को दर्शा रहा है, तो वो कटिंग स्पीड को दर्शा रहा है। जो d है वो किस चीज़ को दर्शा रहा है, तो जॉब की व्यास जो है यानी व्यास को दर्शा रहा है। और जो n है वो किस चीज़ को दर्शा रहा है, तो वो चक्कर प्रति मिनट को दर्शा रहा है। तो I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। अब आइए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, निम्न में से टेपर किस प्रकार प्रदर्शित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि इंक्लूडेड एंगल को डिग्री मिनट में प्रदर्शित करते हैं। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो टंगस्टन एंड टेपर टर्निंग की सारी प्रक्रिया लगभग बराबर होती है। अगला है टर्निंग का व्यास प्रारंभिक बिंदु से अंतिम बिंदु तक समान होता है। अगला है लेकिन टेपर टर्निंग में व्यास प्रारंभिक बिंदु से प्रारंभिक बिंदु से अंतिम बिंदु तक समान नहीं रहता। अगला है टेपर टर्निंग की सहायता से शंकु के आधार बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, चेटरिंग होने का निम्न में से कौन सा कारण नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि वोल्टेज कम ज़्यादा हो रही है, ये इसका कारण नहीं है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो चेटरिंग चैटरिंग होने का कारण निम्न है, कौन कौन सा है? तो पहला दिया गया है टर्निंग टूल टूल पोस्ट से अधिक बाहर निकला हुआ है, ये इसका कारण है। अगला है टर्निंग टूल घिस चुका है, ये भी इसका कारण है। अगला है मशीन की स्लाइडें तथा टूल पोस्ट ढीला हो, ये भी इसका कारण है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सेंटर लेथ का पार्ट नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि जो आर्बर है वो इसका पार्ट नहीं है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2013 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो सेंटर लेथ का पार्ट निम्न है, कौन कौन सा है? तो जो सैडल है ये इसका पार्ट है, फिट रॉड भी इसका पार्ट है, लीड स्क्रू भी इसका पार्ट है, बट आर्बर सेंटर लेथ का पार्ट नहीं है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्न में से टेल स्टॉक की सेंटर लाइन कहाँ होती है जब टेपर टर्निंग करने के लिए टेल स्टॉक को ऑफसेट किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि लेथ बेड के साथ समानांतर बनी रहती है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो टेल स्टॉक का प्रयोग जॉब के फेस पर छिद्र करने के लिए किया जाता है। अगला है लेथ मशीन के हेड स्टॉक में लाइव सेंटर होता है तथा टेल स्टॉक में डेड सेंटर होता है जो माइल्ड स्टील का बना होता है। अगला है डेड सेंटर जॉब के साथ नहीं घूमता जबकि लाइव सेंटर जॉब के साथ घूमता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, माउंटिंग करते समय चक के द्वारा लेथ के बेड गाइड वेज को खराब होने से बचाने के लिए क्या करना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि गाइड वेज पर लकड़ी का पीस रखें। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स है इसी से रिलेटेड उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो माउंटिंग करते समय चक द्वारा लेथ के बेड के गाइडवेज पर लकड़ी का पीस रखें। अगला है लेथ बेड जो होता है वो कास्ट आयरन का बना होता है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला है कास्ट आयरन में हाई कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होता है। अगला लेथ मशीन को खराद भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, चित्र में दिखाए गए लेथ कटिंग टूल में ए द्वारा अंकित एंगल का नाम बताएं, यानी कि इस ये वाला चीज़ का आपका नाम बताना है कि ये कौन सा एंगल है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि साइड क्लियरेंस एंगल को दर्शा रहा है। और ये जो प्रश्न जो है वो दो हज़ार नौ में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो यह एंगल टूल के कटिंग एज की नोच की साइड से नीचे की ओर टेपर में ग्राइंड करके बनाया जाता है। अगला है जिससे कार्य क्रिया करते समय केवल टूल का कटिंग एज की जॉब को स्पर्श करता है और टूल की साइड साइड जॉब से रगड़ नहीं सकती है। अगला इसको साइड रिलीफ एंगल भी कहते हैं, यानी कि जो साइड क्लियरेंस एंगल है इसको साइड रिलीफ एंगल के नाम से भी जानते हैं। तो आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही।
वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि कोई भी नोटिफिकेशन उसका मैसेज आपको सबसे पहले पहुंच सके। और अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी तक आप लोगों ने खजाने वाले वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, क्योंकि हर एक एग्जाम, हर एक एग्जाम में यहाँ से पाँच से छः नंबर तो पक्के आपके आ ही रहे हैं और आएंगे ही आएंगे। ओके फ्रेंड्स, इसलिए इस वाले वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.